हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel world of investment trade में। आज मैं बात करूंगा motor general finance share के बारे में। ये शेयर आज करीब 20% अपर सर्किट पे है और इसके साथ साथ इसका वॉल्यूम काफ़ी है। आप देख सकते हैं वॉल्यूम काफ़ी तेज़ी से है, तो काफ़ी वॉल्यूम है और शेयर भी 20% अपर सर्किट पे है, तो चांसेस ये रहते हैं कि वो शेयर ऊपर जाएगा। और पिछले देखिए लास्ट सेशन में भी ऐसा ही हुआ था कि लास्ट सेशन में ये ऊपर गया था, उस समय भी 20% के आसपास गया था मेरे ख्याल से। तो देखिए प्राइस की बात करेंगे तो प्राइस जब ये <clears throat> अभी जो 22 पे था और आज जो है 36 पे ट्रेड कर रहा है, तो दो ही दिन में काफ़ी बड़ा जंप लिया है, <clears throat> 70-80% आ गया बोल सकते हैं। <coughs> सॉरी, 44% के आसपास आ चुका है। तो ये शेयर काफ़ी वॉल्यूम दिखा रहा है इसमें, तो चांसेस है आने वाले दिनों में ये शेयर भागने वाला है। तो ये शेयर के बारे में डिटेल देखेंगे, फाइनेंशियल देखेंगे, उसके आ, बारे में देखेंगे, इसके एनालिसिस करेंगे, आ, इसके स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, टारगेट क्या होना चाहिए और long term investment, short term investment, वो सब डिटेल देखेंगे। तो सबसे पहले प्राइस की बात करते हैं। जैसे मैंने प्राइस की बात की, आज ये गैप अप ओपन हुआ और कल जब ये क्लोज हुआ था तो ये क्लोज हुआ था आ, करीब ये 30 पे क्लोज हुआ था। आज आज जब ये मार्केट ओपन हुआ तो 32.65 पे ओपन हुआ और इसने एक हाई लगाया हुआ है 36.10 का। तो दो ही दिनों में ये 40% गेन कर चुका है, तो काफ़ी अच्छा भागा है ये शेयर। तो चलिए थोड़ा इसके फाइनेंशियल भी देखेंगे। उससे पहले मैं अपने यूट्यूब चैनल पे लेके चलूँगा। ये मेरे यूट्यूब चैनल है world of investment trade, W O I T. यहाँ पर मैंने प्लेलिस्ट बनाया। प्लेलिस्ट में मैंने जैसे लॉन्ग टर्म किसी को इन्वेस्टमेंट करना है उसके लिए रिलेटेड वीडियोस में डालता हूँ। थोड़े लंबे वीडियोस रहते हैं आधे घंटे के, लेकिन आप काफ़ी अच्छे फंडामेंटली स्ट्रांग वाले शेयर डालता हूँ। तो आप चाहे तो इसे लॉन्ग टर्म वीडियोस देख सकते हैं। जो शॉर्ट टर्म है जैसे Intraday या फिर कुछ दिनों के लिए, तो उसके लिए इंडिकेटर स्ट्रैटेजी वाले वीडियो हम आईपीओ रिलेटेड वीडियोस में डालता हूँ और जनरल जिस टाइप के ट्रेडर या इन्वेस्टर कौन ज़्यादा पैसा कमाता है इस टाइप से रिलेटेड इसमें डालता हूँ। म्यूचुअल फंड से रिलेटेड इसमें और स्टॉक से रिलेटेड इसमें वीडियो डालता हूँ। तो आप चाहे तो ये वीडियो देख सकते हैं, ये प्लेलिस्ट है। पिछले कुछ दिनों में मैंने ये वीडियोस बनाए हैं, आप चाहे तो ये वीडियो देख सकते हैं। रेड और येलो में नॉर्मली जो न्यूज़ बेस्ड रहते हैं वो वीडियो डालता हूँ। और जो ये एक शेयर है जो इलेक्ट्रिक शेयर है, ये काफ़ी छोटे प्राइस है, कम कम प्राइस है इसका, तो आप चाहे तो वीडियो देख सकते हैं। ये म्यूचुअल फंड से रिलेटेड है, आप ये वीडियोस चाहे तो देख सकते हैं। ये कुछ वीडियोस हैं पिछले कुछ दिनों के। जनरली डार्क वाले जो रहते हैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर वाले, इन्वेस्टमेंट वाले वीडियोस होते हैं, तो आप ये वीडियोस देख सकते हैं।
तो ये था मेरा यूट्यूब चैनल और जिन्होंने भी ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलते हैं थोड़े इसके फाइनेंशियल में देखते हैं। फाइनेंशियल में देखेंगे रेवेन्यू के टर्म्स में 2021 में 2 करोड़, उससे पहले 5 करोड़, उससे पहले 8 करोड़, उससे 10, उससे पहले 13 करोड़। तो लगातार इनका घट रहा है रेवेन्यू, जो कि अच्छे साइंस नहीं है किसी भी कंपनी के लिए। नेट प्रॉफिट देखिए माइनस एक करोड़, उससे पहले माइनस तीन करोड़, उससे पहले माइनस तीन करोड़, तो लॉस में ही है ये कंपनी वैसे तो। अर्निंग पर शेयर देखिए माइनस पॉइंट फोर नाइन, उससे पहले पॉइंट नाइन वन, उससे पहले minus one point eight eight, सब माइनस में है। तो ये फाइनेंशियली तो उतनी अच्छी कंपनी नहीं है, बट ठीक है, आगे देखते हैं हम। प्रमोटर की बात करें, प्रमोटर को शेयर होल्डिंग में प्रमोटर का जो है करीब 68.75 है, कोई भी शेयर इनके प्लेज नहीं है। एफआई के पास देखिए, एफआई के पास 2.66 है, तो एफआई ने भी रखा हुआ है, अच्छी बात है। डीआई के देखिए 0.01% है। पब्लिक का देखिए, पब्लिक के पास कितना है, पब्लिक के पास 28.59% है, तो पब्लिक और प्रमोटर के पास ही है। <clears throat> अभी देखते हैं हमें क्या करना चाहिए। देखिए लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म में देखिए अभी जो है ऐसा दिख रहा है कि इसमें जो होल्डिंग है एफआई ने थोड़ा सा लिया हुआ है, डीआई ने कुछ भी नहीं लिया हुआ। तो <clears throat> थोड़ा बहुत आप ले सकते हैं, बट ज़्यादा मैं एक्सपेक्ट नहीं करूँगा क्योंकि ये शेयर अभी उतना अच्छा तो नहीं कर रहा है, लेकिन ये दो दिन से काफ़ी बड़ा वॉल्यूम आया है, तो चांसेस हैं इसके ऊपर जाने के। बट ठीक है, जिनको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना है थोड़ा सा अमाउंट डालें, ज़्यादा बड़ा अमाउंट ना डालें, क्योंकि रिस्क को मैनेज करना है। रिस्क को मैनेज करने का तरीका यही है कि आप छोटा क्वांटिटी या छोटा अमाउंट लें, बड़ा अमाउंट ना लें, क्योंकि लॉस होता है तो लॉस को रिकवर करने में मुश्किल होता है। तो जैसे जैसे कंपनी अच्छा करेगी आपको वैसे वैसे अपने पैसे को बढ़ाते जाना है और एक बार में बल्क बाइंग ना करें, ये याद रखिए यदि आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। देखिए ये लॉन्ग टर्म का व्यू था, इसमें थोड़ा बहुत ले, ज़्यादा बड़ा अमाउंट ना ले। शॉर्ट टर्म में, शॉर्ट टर्म में कैसा है कि देखिए शॉर्ट टर्म में एक रेजिस्टेंस लेवल था, एक जोन था 28 से लेकर के 30, वो जोन को इसने क्रॉस किया है और बहुत वॉल्यूम से इसने क्रॉस किया। वॉल्यूम देखिए काफ़ी बड़ा वॉल्यूम है दो दिनों में, तो काफ़ी अच्छा वॉल्यूम आया है। तो चांसेस इसके ये हैं कि ये ऊपर जाएगा। तो जिस किसी को भी ये खरीदना है ये शेयर 28 के नीचे एक स्टॉप लॉस लगा करके आप इसे खरीद सकते हैं। आने वाले दिनों में चांसेस हैं कि ये ऊपर जाएगा, लेकिन ठीक है अभी ये स्टॉप लॉस की मैंने बात की, अभी टारगेट की बात करते हैं। देखिए टारगेट है 42 के आसपास एक टारगेट है, पहला टारगेट, और यदि सेकंड टारगेट है तो वो है 55 के आसपास। तो ये दो टारगेट हैं इसके, आ, तो मैंने आपको बता दिया। और यदि एकदम नीचे में देखेंगे 22 इसका एकदम लोएस्ट सपोर्ट लेवल है जहाँ से उठना चालू हुआ। ये काफ़ी बड़ा सपोर्ट लेवल था 22 का, 22 का। तो ये मैंने आपको सपोर्ट बता दिया और दो टारगेट बता दिए। तो लेकिन आप भी जो भी इसको शॉर्ट टर्म भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो छोटा इन्वेस्टमेंट करें या छोटा अमाउंट लें, क्योंकि ये छोटा शेयर है, ऊपर सर्किट लोअर सर्किट बहुत जल्दी लग सकता है, इसलिए आप सोच समझ के अपना इन्वेस्टमेंट करें।
एक डिस्क्लेमर भी देना चाहूँगा कि मेरी एनालिसिस मेरी थिंकिंग थी। आप खुद का रिसर्च करें, खुद का एनालिसिस करें, खुद का थिंकिंग रखें, उसके बाद ही पैसा लगाएं, किसी के बोलने पे ना लगाएं, क्योंकि प्रॉफिट लॉस आप ही को होगा, इसलिए सोच समझ के पैसा लगाएं। ये एक डिस्क्लेमर था। और आपको ये वीडियो कैसा लगा, आप वीडियो को लाइक डिसलाइक कर सकते हैं, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं और कमेंट में भी लिख सकते हैं आपको क्या लगता है ये टारगेट अचीव होगा, नहीं होगा, ये स्टॉप लॉस आएगा या फिर कोई और न्यूज़ लगता है आपको, ये कैसा करेगी कंपनी आने वाले दिनों में, क्योंकि बहुत छोटा शेयर है, एफ आई आई इसमें पोजीशन बना रहे हैं तो चांसेस हैं इसके ऊपर जाने के। तो आपको जो भी लगता है कमेंट में लिख सकते हैं। और इसके अलावा मेरे एक Telegram Channel है जहाँ पर मैं Free के intraday Future Option Swing Trading के कॉल देता हूँ, बिल्कुल Free है, आप चाहे तो उसे ज्वाइन कर सकते हैं। उसका लिंक अपने यूट्यूब चैनल का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहाँ पर जो भी कॉल दी जाते हैं वो केवल एजुकेशन purpose के लिए। इस तरीके से यदि आप Motor General Finance share में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो ये शेयर आपके लिए प्रॉफिटेबल रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।